गुड मॉर्निंग students, प्यारे बच्चों, हमारा आज का सबक है ज़ेर, ज़बर और पेश। प्यारे बच्चों, ज़बर एक छोटी सी लकीर होती है जो हरूफ के ऊपर डाली जाती है। इससे हरूफ की आवाज़ में तब्दीली आ जाती है, जैसे कि यहाँ अलिफ ज़बर आ और इसके साथ बे मिलाया जाए तो बनता है अलिफ ज़बर बे अब। ऐसे ही दाल ज़बर सीन दस। बच्चों, अब मैं आपको ज़ेर समझाऊंगी। ज़ेर एक छोटी सी लकीर ऐसी ही ज़बर जैसी होती है, लेकिन ये हरूफ के नीचे डाली जाती है। इससे हरूफ की आवाज़ में ऐसी तब्दीली आ जाती है, जैसे कि जीम ज़ेर ज सीन मिलाया जाए तो जीम ज़ेर सीन जिस। ऐसे ही अलिफ ज़ेर ए और सीन मिलाया जाए तो अलिफ ज़ेर सीन इस। बच्चों, ये देखिए पेश की शक्ल, ये है पेश की शक्ल और इसको हरूफ से लगाने से देखिए बेटा क्या तब्दीली आ जाती है आवाज़ में। जैसे सीन पे सु और नून मिलाया जाए तो सीन पेश नून सुन, और दाल पेश दो और मीम मिलाया जाए तो दाल पेश मीम दुम। याद रखिएगा बेटा, आवाज़ों में कैसी तब्दीली आ जाती है। शुक्रिया।